Hello everyone, welcome back to my channel, this is Mohan Rajwade. तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कल मार्केट का ओपनिंग कहाँ हो सकता है और कौन से लेवल में हम ट्रेड कर सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी के साथ साथ स्टॉक के ऊपर भी डिस्कशन करते हैं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल सब्सक्राइब करके जरूर जाएगा और हाँ, बेल आइकन बटन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि जब भी वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आप लोगों को पहले मिल जाए। फ्रेंड्स ये बैंक निफ्टी का चार्ट और ये चार्ट डेली का है। आज बहुत ही ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग देखने को मिला है मार्केट, और जो रेजिस्टेंस था इसका thirty four thousand strong resistance था, इसके ऊपर क्लोजिंग आया है। हाँ, यहाँ से चार सौ पॉइंट और भी ऊपर मूवमेंट आया है। तो आज जो इसका अगला रेजिस्टेंस था यहाँ पर thirty five thousand two hundred, इसे भी टेस्ट किया है। तो मार्केट जो इसका रेजिस्टेंस बना रहा था उस रेंज के ऊपर क्लोजिंग आ गया है। अब हम लोग मार्केट में मूवमेंट इधर देखेंगे, राइट। तो हमारा जो अगला टारगेट होना चाहिए वो thirty six thousand five hundred, thirty seven thousand के लिए हमें प्लानिंग करना चाहिए, राइट। तो अब जो प्लानिंग हुआ ट्रेडिंग का, अब शॉर्ट की तरफ नहीं होना चाहिए, इधर से जो प्लानिंग होना चाहिए। मान लो कल के दिन पे रेड कैंडल भी बनता है तब भी, लेकिन रेड कैंडल कहाँ, इसके ऊपर ही रहे, मतलब thirty four thousand eight hundred के ऊपर ही रहे, तब भी हमें प्लानिंग इसे अपर साइड में देखना चाहिए। तो अब आप तैयार हो जाइए अपर साइड में इधर का ट्रेड के लिए, मतलब यहाँ से आपको हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट का ट्रेड अपर साइड में कंटिन्यू में देखने को मिलेगा। एटलीस्ट हज़ार पंद्रह सौ दो हज़ार पॉइंट का हमें ट्रेड देखने को मिलेगा अपर साइड में। तो इसी हिसाब से पोजीशन हम लोग आने वाले दिनों में बनाएंगे। आज अच्छा शॉर्ट कवरिंग हुआ, लेकिन पूरा फोकस मेरा निफ्टी में था और इसका मेन कारण था क्या, देखिए चलिए निफ्टी के चार्ट में आते हैं। कल मैंने आप लोगों को पॉइंट बताया था कि देखिए निफ्टी एवरी डे कंटिन्यू नीचे जा रहा है, मे भी कल यहाँ से एक रिकवर हो जाए। आज बहुत अच्छा शॉर्ट कवरिंग देखने को मिला है और जब ये रिकवर कर रहा था उस समय मैंने आपको एक चार्ट शेयर किया था। देखिए इसे थोड़ा समझिए, और मैं इसलिए थंबनेल में लिखा हूं कि अगर एक गलती मुझे करना पड़े तो मैं बार बार करूंगा, अगर एक गलती नहीं करेंगे तो शायद आप ट्रेड नहीं कर पाएंगे, लर्न नहीं कर पाएंगे। चलिए मैं क्या पॉइंट आपको शेयर करता हूं। देखिए और जब मार्केट यहाँ से कंटिन्यू गिरा, जैसे कल मैंने शेयर किया था आप लोगों से कि अगर ये लोअर साइड में जाएगा इस पॉइंट के नीचे तो इमीडिएट आप शॉर्ट कर सकते हैं। अच्छा हुआ थोड़ा ऊपर खुला, ऊपर खुल के धीरे आया यहाँ पर, अगर शॉर्ट किए होंगे तो एक ही कैंडल में बड़ा ट्रेड मिला होगा। लोअर साइड में जो हमारा टारगेट था, मतलब सिक्सटीन थाउजेंड के बिलो हमारा सेल था, ठीक पॉइंट यहाँ से ब्रेकडाउन हुआ है सिक्सटीन थाउजेंड से, ओके, और हमारा target fifteen thousand nine hundred का मिल गया। ये तो ट्रेंडिंग ट्रेड था क्योंकि मार्केट डाउन साइड में था, राइट। इंपोर्टेंट कहाँ था, एक तो मंथली एक्सपायरी था, मैंने कल बताया था आप लोगों को कि अगर लोअर लेवल से कुछ अच्छा पैटर्न बनता है तो हम लोग इसे बाइंग करेंगे। जब ये पैटर्न बन रहा था तो ये जो रेड कैंडल बन रहा था, इसी समय मैंने आप लोगों को ये पॉइंट शेयर किया था, लगभग ग्यारह बज के तीस मिनट के आसपास का टाइम है कि अब यहाँ से मार्केट रिकवर कर सकता है, निफ्टी में रिकवर होने की प्रोबेबिलिटी बहुत है, राइट। जब यहाँ से डब्ल्यू पैटर्न बन गया तब भी मैंने आप लोगों को शेयर किया कि ये परफेक्ट डब्ल्यू पैटर्न बन चुका है। इंपोर्टेंट कहाँ है, देखिए ये डब्ल्यू पैटर्न भी बन गया, लोग यहाँ पर बाइंग भी किए होंगे, लेकिन ये जो कैंडल नीचे आया ये बहुत लोगों को पैनिक किया होगा। देखिए अभी मैं स्क्रीन पे शेयर करूंगा, कुछ स्टोरी आपको बताता हूं आज लाइव का। जब यहाँ से कैंडल नीचे आया, मेरे साथ लोग लगभग दो सौ लोग लाइव में ज्वाइन करते हैं एवरी डे। ये मेरा मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक जब तक मार्केट आज चलता है मेरा लाइव चलता रहता है, ओके। जब ये कैंडल नीचे आ रहा था, ओके, तो दो पॉइंट आपको शेयर करता हूं। एक तो इस कैंडल और ये दोनों कैंडल में वॉल्यूम इतना ज्यादा था, मैंने दोनों पॉइंट भी शेयर किया आपको टेलीग्राम चैनल में। I hope आप लोगों ने ट्रेड किया होगा और अच्छा प्रॉफिट गेन किए होंगे। Hit the like button, comment कीजिए और बताइए इसमें लर्निंग कितना हुआ। प्रॉफिट तो किए होंगे नो डाउट, लर्निंग कितना मिला। देखिए पॉइंट क्या था, एक तो ये ओवर सोल्ड हो गया था, दूसरा यहाँ से एक डब्ल्यू पैटर्न भी बन रहा था। डब्ल्यू पैटर्न बनने के बाद ये दो रेड कैंडल बन गया, लेकिन ये दो रेड कैंडल में वॉल्यूम नहीं था, बट इसके पहले वाले कैंडल में लगभग सात लाख वॉल्यूम था फ्यूचर में, सेवन लाख, जबकि मोस्टली एक लाख दो लाख आसपास का फ्यूचर में वॉल्यूम आता है, कभी कभी दो लाख तीन लाख का भी वॉल्यूम आ जाता है। अगर शॉर्ट कवरिंग का डे हो, जैसे एक्सपायरी का डे हो, बॉटम के आसपास मिल रहा है, तो इसे ही एज्यूम करिए और जब तक ये वॉल्यूम वाला जो कैंडल रहे या जो पैटर्न रहे, जब तक लो ब्रेक न करे तब तक पोजीशन को आप होल्ड करिए। ये जब दो कैंडल नीचे आए तो बहुत लोग हमारे लाइफ से ही एग्जिट कर लिए, जबकि मैं बोल रहा था, अगर अपने टेलीग्राम चैनल में आपको शेयर कर सकता हूं कि ये ऊपर जाएगा तो लाइव में क्या लड़कों को नहीं बोलूंगा, लेकिन कुछ लोग जो जिन लोग मनी मैनेजमेंट नहीं करते उन लोग यहाँ पर एग्जिट कर लेते, क्योंकि जब ये नीचे आया ना, जैसे डब्ल्यू पैटर्न में ट्रेड ले लिए, जिनको एक फ्यूचर लेना है औकात से ज्यादा दो फ्यूचर ले लिए, मतलब ट्रेड लो भाई लेकिन गले तक मत लो, ठीक है, क्योंकि मार्केट कभी भी कुछ भी कर सकता है। यहाँ पर जब नीचे आया तो मैंने शेयर किया आपको टेलीग्राम चैनल में कि ये अगर एक गलती से लॉस होता है तो खुशी खुशी लॉस ले लो, क्योंकि ये पैटर्न बार बार आपको नहीं मिलेगा। अगर आपने ट्रेड लिया हो दोस्तों तो कितना बड़ा ट्रेड था, मैक्सिमम ट्रेड इसी में मिलता है, इसी पैटर्न में मिलता है, और ऐसा दिन कभी कभी देखने को मिलता है, मतलब इतना बड़ा शॉर्ट कवरिंग कभी कभी आता है। मेरा टारगेट यहाँ तक था कि यहाँ तक तो एटलीस्ट रिकवर आएगा, लेकिन देखिए मार्केट कहीं रुका, यहाँ थोड़ा पॉज लिया और कंटिन्यू हो गया। ओके, तो मार्केट किस तरीके से मूवमेंट आया है, देखिए मैं आप लोगों को बताया कि यहाँ से ट्रेड लिए होंगे आप लोग, सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास आपने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया होगा, ठीक है, क्योंकि आपका जो रिस्क था वो पाँच सौ से छह सौ था। टेलीग्राम चैनल को मैं देखिए चेक करके, ओके, मैंने मैसेज में लिखा है कि पाँच छह सौ से ज्यादा का लॉस होगा नहीं। हाँ, अब इसमें अपना रिस्क देखिए कि आप एक फ्यूचर बाइंग कर सकते हैं, एक कॉल बाइंग कर सकते हैं, या फिर और कुछ कर सकते हैं, पुट शॉर्ट कर सकते हैं। अपना व्यू रखिए, अपना लॉस रखिए कि इतना मेरा लॉस हो सकता है, क्योंकि आप और मैं मार्केट में केवल हम लॉस दे सकते हैं, अपना स्टॉप लॉस दे सकते हैं, प्रॉफिट कितना देगा ये मार्केट तय करेगा। तो मार्केट को तय करने दीजिए। अगर आप इसमें ट्रेलिंग किए होंगे तो नो डाउट बहुत ही हैंडसम प्रॉफिट मिला होगा। हिट the like button, कितना आप लोगों ने यहाँ पर लर्न कर रहे हैं, कितना सीख रहे हैं। मैं बता रहा हूँ दोस्तों कि जो ट्रेड मैं आपको दे रहा हूँ या जो चीजें मैं मैसेज लिखता हूँ टेलीग्राम चैनल में, उसे अच्छे से पढ़ेंगे तो लॉजिक बहुत क्लियर होगा। इसे आप लाखों रुपया देंगे ना तो किसी कोर्स में आप समझ नहीं पाएंगे, जो लाइव में मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ, क्योंकि ये लाइव मार्केट चल रहा है, ठीक है। और ऐसी जो मेरे साथ लड़के ज्वाइन भी करते हैं उनको भी बोलता हूँ कि अगर लाइव में नहीं रहोगे तो ट्रेनिंग से कुछ नहीं होगा, क्योंकि जो लाइव में आप सीखोगे, जो लाइव में आप देखोगे वो एक्चुअल होगा। थ्योरी तो कोई भी पढ़ सकता है, थ्योरी तो कोई भी बता सकता है। चलिए मैं थोड़ा एक मैसेज शेयर करता हूँ आप लोगों को।
मॉर्निंग में देखिए छब्बीस तारीख का है, मॉर्निंग में ओपन हुआ, हम लोगों ने शुरुआत में स्ट्रेंगल बनाया जैसे कल बताया था, लेकिन स्ट्रेंगल में आज प्रॉफिट ही नहीं मिला, ठीक है। ब्रेकआउट हुआ तो हम लोग सौ डेढ़ सौ रुपये लॉस में कट कर लिए। देखिए जब एक कंटिन्यू चेन आया page in India Mart, India Mart हमें लॉस दे दिया क्योंकि रिकवर हो गया। ओके चलिए आगे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट एक्सपायरी प्रीमियम नहीं मिल रहा है, मैंने बोला कि इसे अभी कंटिन्यू करिए, राइट। देखिए यहाँ पर ये टाइम है ग्यारह बज के पैंतीस मिनट, ग्यारह बज के पैंतीस मिनट निफ्टी यहाँ पर एक कैंडल बन रहा था, राइट। देखिए इसी जगह से मैंने आप लोगों को शेयर किया था कि आप इसे, मैं इसे क्यों बता रहा हूं, क्योंकि मैं बताना चाहता हूं कि कैसे ट्रेड आता है, कैसे बिलीव होता है उसमें। चार हजार लोग इस मैसेज को देखे हैं, कमेंट करके बताओ कितने लोगों ने ट्रेड किया होगा। तो अगर आप लोगों ने किया हो तो एक बार कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। मैंने बताया कि इसमें रिकवरी आने की प्रोबेबिलिटी बहुत है, राइट। इसके बाद डब्ल्यू पैटर्न बनाया कि डब्ल्यू पैटर्न के ऊपर हमें ट्रेड लेना चाहिए, और ये भी मैंने शेयर किया कि इस लो के नीचे पैटर्न फेल हो जाएगा। अगर मान लीजिए ये जो कैंडल बन रहा था कैंडल इसके नीचे आता तो पैटर्न फेल हो जाता, मैंने लिखा भी था। ओके, फिर क्या हुआ, देखिए मैंने एक फ्यूचर का स्ट्रेटजी बना के दिया, ट्रेड लिए होंगे आप लोग आशा करता हूं मैं। फिर क्या एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज आया, ये Zerodha में आया, ओके, क्योंकि Zerodha में शो होता है। देखिए सात लाख से ऊपर का वॉल्यूम इसमें आया, यहाँ पर देख रहे हैं सात लाख से ऊपर का बाइंग हुआ इन दो कैंडल में। ओके, इसके बाद जो नीचे आया दो कैंडल, इसमें वॉल्यूम ही नहीं था। तो अब मैं समझ गया था कि इसमें से ब्रेकआउट आएगा, अगर इसके ऊपर अगेन गया तो बहुत फास्ट मूवमेंट आएगा अपर साइड में। ये पॉइंट मैं लाइव में लड़कों को शेयर कर रहा था। ओके, अगर आप लाइव में ज्वाइन होना चाहते हैं तो Zerodha और अपस्टॉक में अकाउंट ओपन कर लीजिए दोस्तों, अपना फैमिली मेंबर किसी का भी, और हमारे साथ लाइव में आप ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। इससे लर्निंग आपका बढ़ेगा। देखिए मैंने क्या लिखा था, वॉल्यूम देखिए फ्यूचर का, अगर ये ट्रेड लॉस दे तो भी आप हैप्पी हैप्पी लॉस ले लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये सेटअप बहुत बढ़िया है। इससे ज्यादा क्या कॉन्फिडेंस दे सकता हूं मैं आपको। फिर दिन में हम लोगों ने ये ट्रेड बनाया बटरफ्लाई, इसमें भी आपको एक हजार रुपया मिला होगा। तो ऑलमोस्ट लगभग सभी ट्रेड में आपको प्रॉफिट मिला है। आशा करता हूं आप ट्रेड करते होंगे, लर्न करते होंगे, सीखते होंगे। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कल कैसे ट्रेड करेंगे। एक पॉइंट फिर से मैं आपको रिपीट करना चाहूंगा, Nifty Bank Nifty दोनों में लॉजिक सिंपल है, राइट। देखिए ये ओवर बॉट के आसपास जाके क्लोजिंग किया, थोड़ा सा जगह है, थोड़ा मूवमेंट कर सकता है यहाँ पर, तो मॉर्निंग में ओपन होते ही बाइंग नहीं आएगा। ओके, ये बैंक निफ्टी का हुआ, ये है बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी बिल्कुल टॉप में क्लोज किया है, ये ओवर बॉट है, तो खुलते ही इसके ऊपर बाइंग नहीं आएगा। तो कल कैसे ट्रेड करेंगे, चलिए इसे थोड़ा सा समझिए। मैं चार्ट को थोड़ा सा पंद्रह मिनट के लाइन में कर रखा हूँ, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले आप यहाँ पर ये लाइन ड्रा करिए, आप अपने चार्ट में भी ड्रा जरूर कर लीजिएगा इस पे, ठीक है, और इस लाइन के ऊपर आप ड्रा कर दीजिए, राइट। ज्यादातर मार्केट ब्रेकआउट करने के बाद इसी के आसपास ट्रेड किया है। यहाँ पर फिर से ट्रेड आया, मैंने लड़कों को बता रहा था जब ये मार्केट अपर साइड में मूवमेंट कर रहा था यहाँ से, इसके ऊपर मैंने बोला कि अभी बाई मत करो, एक बार नीचे जाएगा, फिर इस ब्रेकआउट के आसपास रीटेस्ट करेगा, कोई पांच मिनट के कैंडल में बुलिश कैंडल मिले फिर आप बाई कीजिएगा। देखिए पांच मिनट का कैंडल दिखाता हूँ आप लोगों को मैं, पंद्रह मिनट के चार्ट है, पांच मिनट के कैंडल देखिए, ऐसा कैंडल चाहिए, ऐसा रिवर्सल में रीटेस्ट के पास ऐसा कैंडल चाहिए, हैमर जैसा कैंडल चाहिए, इसका हाई के ऊपर बाई, इसी का लो का एस एल और एक ट्रेड अगेन। तो ऐसे शॉर्ट कवरिंग के दिन या जब भी मतलब रीटेस्ट के आसपास आपको ट्रेड मिलेगा, बहुत ही बेहतरीन ट्रेड मिल जाएगा। ओके, तो फ्रेंड्स अब कल कैसे ट्रेड करेंगे, देखिए लॉजिक समझिए कि इसी वे में ये ट्रेड नहीं है और जब तक इसके नीचे नहीं जाएगा ये शॉर्ट नहीं होगा। तो चौंतीस हज़ार आठ सौ से पहले शॉर्ट के बारे में मत सोचिए। अगर मार्केट कल मॉर्निंग में ओपन होकर इधर आता है या थोड़ा बहुत गैप डाउन ओपन होता है तो आर एस आई थोड़ा कूल डाउन हो जाएगा। इसके बाद इधर से कोई सेटअप बनेगा, फिर ये यहाँ तक जाएगा, मतलब इस हाई तक जाएगा। तो कल का जो ट्रेड सेटअप होना चाहिए इसी रेंज में होना चाहिए, ऐसा मेरा प्लानिंग है। कल option selling मॉर्निंग में मत कीजिएगा क्योंकि मिलता नहीं है, थीटा डी के मिलता नहीं है। अगर सेल करना है इसी रेंज में रहता है तो दो बजे आसपास या दो बज के तीस मिनट में हम लोग ट्रेड डालेंगे। तो ये ट्रेड मैं आपको टेलीग्राम चैनल में अपडेट करूंगा। मेरा व्यू क्या है कि अगर ये इसी रेंज में नीचे आता है तो हम लोग इसे अवॉइड करेंगे, लेकिन इस रेंज के आसपास बाइंग के बारे में जरूर सोचेंगे। तो लेवल क्या होगा हमारा बाइंग का, थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड, कोई इस टाइप का हैमर कैंडल बन जाए या फिर जो भी यहाँ पर बुलिश कैंडल बन जाए, उस बुलिश कैंडल के ऊपर या मैक्सिमम स्टॉप लॉस आपको हंड्रेड पॉइंट का रखना पड़ेगा कल, क्योंकि टॉप के लेवल में स्टॉक अगर नीचे आएगा तो रिकवरी फास्ट आएगा, बट इसके हाई के ऊपर फिर नहीं जा पाएगा। तो इसी रेंज तक हमारा व्यू है कल के लिए। कल के लिए मैं कंप्लीट साइडवेज का पैटर्न देख रहा हूं, एटलीस्ट दो ढाई बजे तक तो रहना चाहिए, ठीक है। इसके बाद भले ब्रेकआउट आ जाए, अगर दो ढाई बजे तक इसी रेंज में रहता है तो हमें आ, इसी सेम एक्सपायरी का स्टडल बनाएंगे, मतलब जून का दो जून का स्टडल बनाएंगे, स्ट्रेंगल बनाएंगे, हमें प्रॉफिट बहुत अच्छा मिल सकता है। लॉजिक आप समझ लीजिए, एक सौ पच्चीस के प्रीमियम को हमें बेचना है, ठीक है, ढाई बजे, ओके। और इसमें क्या होगा, एक सौ साठ एक सौ पैंसठ का हमारा बोथ साइड एस एल रखना पड़ेगा, ठीक है। एस एल रख के ट्रेड को हम छोड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको आधा घंटा एक घंटा पोजीशन रखना है, इसी में हजार रुपया नौ सौ रुपया आसपास का पर लॉट में पैसा मिल जाएगा। तो वॉच कीजिएगा, इस रेंज में रहता है तो बहुत अच्छा ट्रेड मिलेगा। मॉर्निंग में खुलते ही बाई मत करिएगा, ठीक है, पहले इसे नीचे आने दीजिएगा, जितना भी नीचे आए लोअर साइड से अगर रिकवरी मिलता है ये लेवल सबसे बेस्ट होगा, फिर बाई कीजिएगा और ट्रेड अच्छा रहेगा। अगर गलती से गैप अप ओपन होता है तो इसमें एक शॉर्ट का ट्रेड छोटा सा रिट्रेसमेंट के लिए आप ले सकते हैं, लेकिन टारगेट छोटा रखिएगा, ओके। तो दोस्तों ये हुआ हमारा बैंक निफ्टी का लेवल। अगर कल ये इसी रेंज में क्लोज देता है, ठीक है, भले ये बेरिश कैंडल में रहे, अगर इसी रेंज में क्लोजिंग देता है, ठीक है, तो हम मंडे के लिए प्लानिंग करेंगे, इसमें अपर साइड का ट्रेड मिलना चाहिए, हम पोजिशनल बाइंग करके जा सकते हैं, ठीक है। व्यू इसमें अब हमारा पॉजिटिव रहना चाहिए, कब तक, जब तक ये थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर रहता है तब। गलती से अगर थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के नीचे आएगा तो फिर से ये सेल की तरफ एक्टिवेट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हुआ बैंक निफ्टी का। अब चलिए चलते हैं निफ्टी में। निफ्टी का भी लॉजिक लगभग सेम है, लेकिन जैसे निफ्टी में हम लोग बात करें दोस्तों कि ये जो निफ्टी का ब्रेकआउट है, ये ब्रेकआउट के आसपास गया नहीं है। नो डाउट कैंडल बहुत बढ़िया बना है, इसका रेंज इधर आएगा तो निफ्टी में भी थोड़ा सा मूवमेंट आ सकता है, कल भी निफ्टी में मूवमेंट आ सकता है कंटिन्यू में। लेकिन जैसे लॉजिक मैंने शेयर किया इसी लॉजिक में ट्रेड होगा तो हम लोग ट्रेड करेंगे। अगर बाई के बारे में सोचना है तो कल निफ्टी के ऊपर सोचिए, निफ्टी आपको बाइंग देगा, राइट। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ तक तो उम्मीद कम है कि यहाँ तक निफ्टी आ जाए सोलह हज़ार अस्सी के आसपास, लेकिन आ जाता है तो वेल एंड गुड। जब तक इसके नी, नीचे नहीं जाएगा शॉर्ट नहीं होगा। तो मे भी ओपन हो फिर थोड़ा सा नीचे आए, इधर कहीं पर बुलिश कैंडल मिले सोलह हज़ार एक सौ के आसपास भी बुलिश कैंडल मिले, या फिर यहाँ पर रिट्रेसमेंट करने लगे, रिवर्सल में कोई सेटअप मिले तो ट्रेड कर सकते हैं। टारगेट हम लोग अपर साइड में इधर और इधर रख सकते हैं। आने वाले दिनों में जो मूवमेंट आना चाहिए वो निफ्टी की तरफ से आना चाहिए, नजर रखिएगा, ट्रेड अच्छा हो सकता है। तो रिवर्सल में ट्रेड लेंगे, यहाँ पर तीस चालीस पॉइंट का एस एल रखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा चार्ट पैटर्न रहा तो मैं टेलीग्राम चैनल में शेयर करूंगा, आप टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो देखिए तीस चालीस पॉइंट का एस एल रख के अपर साइड में ट्रेड हमें अस्सी से नब्बे रुपया तो इजी मिलना चाहिए, ठीक है। अस्सी से नब्बे रुपया का टारगेट हमें अपर साइड में मिल सकता है, या इस हाई तक तो ट्रेड हमें मिल जाना चाहिए। तो ये सेटअप बनेगा, खुलते ही बाई नहीं है, मतलब जैसे ओपन हो इमीडिएट ऊपर जाए बिल्कुल बाई नहीं है, पहले नीचे जाए, नीचे से रिकवरी दे तो ट्रेड हमारा इजी होगा और अच्छा होगा। तो फ्रेंड्स ये हुआ निफ्टी का। अच्छा एक पॉइंट और शेयर करना चाहूंगा आप लोगों को, कल या एक दो दिन की गिरावट में मेरा जो पोर्टफोलियो था लगभग एक एक लाख, डेढ़ डेढ़ लाख, दो दो लाख माइनस हो रहा था, राइट। आज बहुत अच्छा रिकवरी आया, लेकिन रिकवरी में कितना है पता है, मैं पोर्टफोलियो देख के बता रहा हूं, मेरे पोर्टफोलियो में रिकवरी मात्र ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आया, ठीक है। ये लगभग पचास लाख के पोर्टफोलियो की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, जिसको मैं एवरीडे वॉच करता हूं, जिसे मैं लास्ट दिवाली से लेकर दिसंबर के बीच में बनाया हूं। तो इस पोर्टफोलियो में मात्र पच्चीस हजार वापस आया, ठीक है, मतलब आज बढ़ा हुआ है। मनी कंट्रोल में पोर्टफोलियो मैंने बना के रखा है ताकि बीच बीच में वॉच कर सकूं। तो इससे मालूम चल रहा है कि स्टॉक में रिकवरी कम आया है, केवल फ्यूचर में इंडेक्स में रिकवरी हमें देखने को मिला है। तो बहुत ज्यादा बुलिश मतलब स्टॉक में मत हो जाइए, स्टॉक में बाइंग करने का चांस मिलेगा। ओके, तो ये हुआ दोस्तों हमारा निफ्टी और बैंक निफ्टी का लेवल। अब चलते हैं स्टॉक जिसमें हम कल ट्रेड कर सकते हैं। नंबर वन, पहला स्टॉक है शॉर्ट का, ये है हैवेल्स, ठीक है। अच्छे मार्केट में भी गिरावट दिखा है, मे भी कंटिन्यू हो सकता है, तो वॉच कीजिए कल अगर डाउन साइड ब्रेक करता है तो शॉर्ट का ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। आर एस आई में भी आ, काफी नीचे है, मतलब लगभग ओवर सोल्ड के आसपास है, लेकिन थोड़ा रिकवरी आया है। इधर ओपन हो जाए बहुत बढ़िया है, इधर ओपन हो जाए मतलब बारह सौ के आसपास ओपन हो जाए, ठीक है, और बारह सौ से लेके ग्यारह सौ नब्बे इसी रेंज में ओपन हो जाए तो ऊपर जाने से यहाँ पर जो बेरिश कैंडल मिलेगा, जैसे आपने चोला में आज ट्रेड किया होगा, अगेन चोला बहुत अच्छा ट्रेड दिया होगा आप लोगों को। यहाँ पर अगर कोई बेरिश कैंडल मिलता है तो शॉर्ट होगा, ठीक है, और अगर यहाँ से शॉर्ट होगा तो टारगेट हम लोग यहीं तक रखेंगे, मतलब ग्यारह सौ सत्तर तक रखेंगे, ठीक है। ये ट्रेड बहुत बढ़िया हो सकता है। दूसरा, ओपन हो जाए इधर ही और ये ब्रेक कर जाए लोअर साइड में, ठीक है, मतलब ब्रेक करे तो दस पंद्रह मिनट के बाद ही ब्रेक करे, मतलब नाइन थर्टी के बाद ब्रेक करे तो ठीक रहेगा। ब्रेक करे तो इमीडिएट फिर से शॉर्ट करेंगे यहाँ पर, राइट, और हमें शॉर्ट करना है इलेवन सेवेंटी के बिलो, एस एल रखेंगे इलेवन एट्टी का, राइट। सबसे बढ़िया ट्रेड होगा ऊपर की तरफ, अगर थोड़ा ऊपर खुल के जाए या डायरेक्ट ऊपर खुले, पांच मिनट पंद्रह मिनट में जो भी रेड कैंडल दिखे, रेड कैंडल के नीचे सेल करना है, ट्रेड आपका इजी और अच्छा हो सकता है। चलिए तो दोस्तों ये हुआ हमारा हेवेल्स का। नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं हम लोग, ये है गोदरेज प्रॉपर्टी।
देखिए एक रिकवरी आ रहा है इसमें और मुझे लगता है रिकवरी अच्छा हो सकता है, ठीक है। ओवर सोल्ड से रिकवरी आ रहा है तो रिकवरी इसमें आना चाहिए, तो एक रिकवरी का ट्रेड है हमारा और अच्छा सेटअप बना के यहाँ पर क्लोज किया है। देखिए ये लोअर लेवल से अच्छा मूवमेंट दिया है, higher high higher low higher high higher low वाला फॉर्मेशन बना के अगेन इसमें रिट्रेसमेंट आया और टॉप के आसपास जाके क्लोज किया है, तो रिट्रेसमेंट भी हो गया है देखिए, और यहाँ पर कूल डाउन भी हो गया है आर एस आई, तो थोड़ा सा नीचे खुल के अगर ये ब्रेकआउट आता है तो टारगेट हमें इधर मिल सकता है, ठीक है। थर्टीन ट्वेंटी, थर्टीन थर्टी की तरफ हमें टारगेट दिखा सकता है। तो इस स्टॉक को बाइंग करना है, थर्टीन हंड्रेड के ऊपर ब्रेकआउट आता है तब, ठीक है। इस स्विंग लो का एस एल रखेंगे, मतलब इस सपोर्ट का एस एल रखेंगे, ऊपर गया तो सपोर्ट बन जाएगा, फिर यहाँ से निकल जाए तो हमारा एस एल बन जाएगा। एस एल हमारा भरेगा बारह सौ नब्बे का और ट्रेड अपर साइड में तेरह सौ बीस तेरह सौ तीस का हमारा हो सकता है। तो नजर रखिए कल ट्रेड अच्छा हो सकता है अगर इसमें ब्रेकआउट मिलता है तब। इसके साथ दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक है, ये है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट। इसे भी नजर रखिए, अगर डेली चार्ट में देखें तो ये भी अच्छा पैटर्न बनाया है, dragon fly doji, upper side movement आना चाहिए, एटलीस्ट यहाँ तक आना चाहिए सेवन थर्टी फाइव के आसपास। ओके, तो केवल रिकवरी का ट्रेड है, सेम पैटर्न बना हुआ है, कंटिन्यू में मूवमेंट आया, एक रिट्रेसमेंट लिया, टॉप के आसपास जाके क्लोज किया है, आर एस आई में भी थोड़ा कूल हो चुका है, थोड़ा नीचे खुल के ऊपर जाता है, हम लोग बाइंग कर सकते हैं। बाइंग करना है इसे इस हाई के ऊपर, मतलब twenty five seven twenty five के ऊपर बाइंग करेंगे और इस लो का ही एस एल रखना पड़ेगा, इस लो का एस एल रखना पड़ेगा सेवन सिक्सटीन का। थोड़ा स्टॉप लॉस बड़ा जरूर दिख रहा है, अगर मान लीजिए यहाँ ओपन होकर नीचे आता है और फिर हाई बनता है तो इस लो का एस एल डाल दीजिएगा, लेकिन मैक्सिमम एस एल बनेगा इसका सेवन सिक्सटीन का, राइट। सेवन सिक्सटीन का एस एल डाल के टारगेट हमारा इधर होना चाहिए, ट्रेड बढ़िया है, ठीक है। तो स्टॉप लॉस के साथ साथ ट्रेड भी अच्छा है, नजर रखिए seven thirty six seven forty के टारगेट आपको देखने को मिल सकता है। तो वॉच कीजिए, कल अगर ब्रेकआउट मिलता है तो ट्रेड हम लोग इसे मॉर्निंग में करके जा सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों सेम पैटर्न में मारुति का है, थोड़ा बड़ा स्टॉक है, ट्रेड लेना चाहिए, ब्रेकआउट आ सकता है, इस हाई तक जा सकता है, मतलब ये आने वाले दिनों में सेवन नाइन फिफ्टी या फिर एट थाउजेंड के आसपास का भाव दिखा सकता है। क्वांटिटी छोटा कीजिएगा, ट्रेड अच्छा हो सकता है, बड़ा स्टॉक है, थोड़ा अपना रिस्क मैनेजमेंट कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद ट्रेड होगा। देखिए लोअर लेवल से अच्छा रिकवरी आया है, टॉप एंड के आसपास जाके क्लोज किया है। इसी स्विंग लो का हमें एस एल रखना पड़ेगा, राइट, इस लो का एस एल रखना पड़ेगा, डबल सेवन सेवन जीरो का हम एस एल रखेंगे, हाई के ऊपर बाइंग करेंगे, सेवन एट ट्वेंटी के ऊपर बाइंग करेंगे, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के ऊपर बाइंग करेंगे। आप एस एल देख रहे हैं लगभग चालीस से पचास पॉइंट के एस एल है, तो टारगेट भी आपका इधर होना चाहिए, ठीक है। तो टारगेट इसका अपर साइड में इधर बन रहा है, मतलब seven nine twenty seven nine twenty five की तरफ बन रहा है। तो यहाँ तक का टारगेट के लिए आप इसे बाइंग करके जा सकते हैं, ट्रेड अच्छा हो सकता है। तो मुझे लग रहा है चालीस पचास पॉइंट के एस एल और हंड्रेड पॉइंट के आसपास का टारगेट भी आपको दे सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक। I hope video पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करके जरूर जाएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।